ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों 11 अगस्त का महाशुभ योग बना हुआ है, बहुत ही अच्छा योग, क्योंकि उस दिन हरियाली तीज है और हरियाली तीज पर सुहागन महिलाएं व्रत रखती हैं, Mata parvati और भगवान शिव की पूजा करती हैं। तो इस बार हरियाली तीज पर विशेष ही शुभ योग बना हुआ है और 9 राशि वाली महिलाओं को पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद मिलेगा, साथ ही उनके पति की जो आयु है वह लंबी होगी। तो जानते हैं कौन कौन सी वह भाग्यशाली राशियां हैं। तो जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी के बटन को जरूर दबाएं मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। सबसे पहली है मेष राशि, जो बहुत ही भाग्यशाली और लकी चल रही है पूरे श्रावण के महीने में। चाहे जातक हो या जातका, महिला हो या पुरुष, जिनकी भी मेष राशि है विशेष ही भाग्यशाली है। पुत्र, धन, भूमि जायदाद, हर प्रकार का सुख उनको प्राप्त होगा। दूसरी जो राशि है वह है वृषभ राशि। वृषभ राशि जो बहुत ही भाग्यशालियों में से चल रही है। वृषभ राशि के जातक जातकाओं को भी हर प्रकार का सुख मिलेगा। संतान सुख, धन का सुख, भूमि जायदाद का सुख, साथ ही परिवार का भी सहयोग आपको प्रत्येक कार्य में प्राप्त होगा। सभी राशि वाले भगवान शिव की पूजा जरूर करें और सभी राशि वाली महिलाएं भगवान शिव को बेलपत्र, भांग, धतूरा तीज वाले दिन जरूर अर्पण करें। तीसरी जो राशि है वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि बहुत ही अच्छी है और महिलाओं को क्या करना है कि जब Mata parvati जी की पूजा कर रहे हों तो आप जो सुहाग की सबसे बड़ी चीज होती है सिंदूर, उसको माता के सामने रख दें और उसमें से माता के टीका लगाएं, पार्वती माता के, और उसमें से थोड़ा सा बचा हुआ जो उंगली में आपके में सिंदूर बचेगा वह आपको वापस उसी डिब्बी में डाल देना है और फिर अपने पति के हाथ से वह डिब्बी आप लेंगे, उससे मांग भरेंगे तो कभी भी आपके पति के ऊपर कोई परेशानी नहीं आएगी। कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान भी रखना है कि तीज वाले दिन घर के अंदर तामसिक भोजन नहीं बनना चाहिए, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। और महिलाएं जो व्रत रख रही हैं वो किसी का अपमान ना करें, ना किसी से अपशब्द बोलें और पूरे दिन ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। पीपल वृक्ष के नीचे भी इस दिन दीपक जलाना चाहिए और परिक्रमा करनी चाहिए। चौथी जो राशि है वह है सिंह राशि, जो बहुत ही भाग्यशाली है। सिंह राशि वाली महिलाओं को विशेष लाभ मिलने वाला है, संतान सुख, धन का सुख, साथ ही अगर शरीर में कोई परेशानी है, आपके परिवार के किसी भी सदस्य के शरीर में परेशानी है तो वह भी ठीक होगी। आपका धन पानी की तरह बह रहा है किसी बीमारी के कारण या किसी परेशानी से, तो वह भी रुकेगा, धन की बरकत बढ़ेगी। अगली जो राशि है वह है कन्या राशि। विशेष ही शुभ योग है, शुरू हो चुका है कन्या राशि वालों का।
तुला राशि भी विशेष ही भाग्यशाली और लकी राशि है। इन राशि वालों को धन, नौकरी, कैरियर संबंधित सभी चिंताएं दूर होंगी। साथ ही वाहन का सुख भी आपको प्राप्त होगा, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। वही वृश्चिक राशि भी विशेष ही लाभकारी रहने वाली है। वृश्चिक राशि वालों के किसी भी प्रकार के कार्यों में रुकावट आ रही थी, संतान सुख नहीं मिल पा रहा था या कोई परेशानी थी, कोई भी प्रॉब्लम थी, तो अब आपके घर में खुशी का समय आ चुका है। आपको शुभ सूचनाएं मिलना शुरू हो जाएंगी। विशेष ही अच्छा योग बना हुआ है। वहीं धनुराशि और कुंभ राशि, ये राशियां विशेष ही लाभप्रद रह रही हैं, यानी इनका जो योग है बहुत ही अच्छा चल रहा है। तो ये राशियां जो थी बहुत ही भाग्यशाली चल रही हैं। बाकी जो राशियां हैं वह भी अच्छी हैं, उनका थोड़ा कम योग है, लेकिन योग उनका भी है। एक चीज का ध्यान रखेंगे कि कर्म करने से भाग्य बदल जाता है। ये नाम के हिसाब से मैंने आपको बताया है। आप अपना कर्म करें, सभी राशि वाले भगवान की पूजा करें तो भाग्य जरूर बदलेगा, आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। भगवान आपकी मनोकामना पूरी करें।